नमस्कार, आप देख रहे हैं EMSTV। मैं हूं आपके साथ आकाश और आइए नजर डाल लेते हैं छिंदवाड़ा से जुड़ी आज की प्रमुख खबरों पर। सप्ताह भर की कमाई गंवाने के बाद अब है पंजीयन। जी हां, इस साल से कृषि उपज मंडियों में काम करने वाले हम्मालों को कियोस्क सेंटर जाकर पंजीयन करवाना पड़ रहा है। पंजीयन का खर्च इतना है कि उनकी सात दिनों की कमाई ही खर्च हो रही है। दरअसल इस साल कियोस्क सेंटर में पांच साल के लिए पंजीयन हो रहा है, जिसके लिए दो सौ पैंतीस रुपए जमा करवाए जा रहे हैं। इसमें कियोस्क सेंटर अलग से चार्ज भी करता है। इससे भी अधिक महंगा इनका वह चरित्र प्रमाण पत्र पड़ रहा है, जिसमें सौ रुपए के स्टाम्प में शपथ पत्र भरवाकर सौ रुपए से ही नोटरी से सर्टिफाइड करवाना पड़ता है। इसके बाद सौ रुपए का चालान बनवाकर संबंधित थाने जाकर चरित्र प्रमाण पत्र लेना होता है। इस सब प्रक्रिया में तीन चार दिन तो लग ही रहे हैं, साथ ही करीब छह सात सौ रुपए भी खर्च हो रहे हैं। गौरतलब है कि इसके पहले कृषि उपज मंडी से ही सिर्फ दस रुपए में साल भर के लिए पंजीयन हो जाता था। हमाल तुलावटी प्रतिनिधि सुनील डहरिया ने बताया कि हमालों को वैसे भी इस साल हड़तालों और बंदी के कारण काफी नुकसान हुआ है और इन दिनों मंदी भी है और तीन रुपए बोरी मिलने के कारण उन्हें पचास से सौ रुपए ही मिल पा रहे हैं। उन्होंने मंडी समिति को पंजीयन आसान और सस्ता करने की मांग की है।
एमपी ऑनलाइन के माध्यम से हमाल कृतकारी, तुलावटी कृतकारी के आवेदन दिए जा रहे हैं, जिसमें समथिंग एक हज़ार रुपये का खर्च हो रहा है। उनको तीन रुपये कट्टी तो हमाली मिलती है, ऐसे में उनको तीन सौ कट्टी करीब बोझा उठाना पड़ेगा, तब उनको हमाले के लाइसेंस जारी करेंगे। इसमें शपथ पत्र स्टाम्प वगैरह भी मांगा जा रहा है, चरित्र सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है। हमारा ये निवेदन हमाल तुलावटी श्रमिक संघ से कि आप मंडी समिति, मंडी सचिव उनको पुलिस वेरिफिकेशन करें, सुविधा दे। पहले शासन हमको दस रुपये मैनुअल लाइसेंस दे दी थी, हमारे को बीस रुपये में तुलावटी को। हम चाहते हैं कि पुरानी पद्धति के आधार पर हमको लाइसेंस मिलना चाहिए।
संविलियन के लिए जिला शिक्षा विभाग में पहुंचे अध्यापकों को अपनी फाइलें जमा करवाने के लिए जद्दोजहद करनी पड़ रही है। दरअसल अध्यापक संवर्ग का स्कूल शिक्षा विभाग में संविलियन की काउंसलिंग में शामिल होने के लिए बुधवार को जिला शिक्षा कार्यालय में करीब ढाई सौ शिक्षक पहुंचे, जिन्हें जरूरी दस्तावेज पूरे करके फाइलें जमा करनी थी, जिसके लिए जिला शिक्षा विभाग के सभागार में दो टेबल लगा दी गई। इसके अलावा और कोई व्यवस्था नहीं थी। जहां डीईओ ऑफिस में व्यवस्था बिगड़ी थी, वहीं छात्रों को अनुशासन का पाठ पढ़ाने वाले अध्यापक खुद ही भीड़ का हिस्सा बन गए थे। ना कोई क्रम था, ना कोई कतार, बस जिसे जहां मौका मिल रहा था वहीं घुसकर अपनी फाइलें जमा कर एंट्री करवाने में जुटा हुआ था। रेलवे अधिकारियों ने यात्रियों से ट्रेनों और स्टेशनों की सफाई के संबंध में फीडबैक लेना शुरू कर दिया है। बुधवार की सुबह पतालकोट एक्सप्रेस के समय अधिकारियों ने स्टेशन, वेटिंग रूम और ट्रेन में बैठे यात्रियों से सफाई के संबंध में फीडबैक लिया। इस संबंध में स्टेशन प्रबंधक संतोष श्रीवास ने बताया कि दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे नागपुर मंडल के निर्धारित शेड्यूल के अनुसार यात्रियों से भी स्वच्छता के संबंध में फीडबैक लेना है और पतालकोट एक्सप्रेस के समय करीब दर्जन भर यात्रियों के फीडबैक लिए गए।
एक तरफ जहां रेलवे प्रबंधन स्वच्छता पर यात्रियों से फीडबैक ले रहा है, वहीं रेलवे मेडिकल स्टाफ के कर्मचारी रेलवे कॉलोनी में रहने वाले लोगों को जनजागरण के माध्यम से कचरा पेटी और डोर टू डोर रिक्शे में ही डालने का संदेश दे रहे हैं। रेलवे के food safety officer HP Gupta ने बताया कि लोगों को गंदगी नहीं फैलाने की जानकारी दी जा रही है, जिसमें यह भी बताया जा रहा है कि रेलवे की भूमि में गार्बेज और कचरा फेंकने पर पांच हजार रुपए तक का जुर्माना निर्धारित है, जिसके लिए निर्देश दो माह पहले एजीएम ने जारी कर दिए हैं। बुधवार को स्वच्छता अभियान में रेलवे चिकित्सक डॉक्टर यतेंद्र डे और अन्य मेडिकल स्टाफ ने बैनरों पोस्टरों के द्वारा जन जागरण अभियान चलाए। गोंडवाना स्टूडेंट यूनियन ने अपनी मांगों को लेकर कलेक्ट्रेट के सामने प्रदर्शन किया। दोपहर करीब एक बजे जुन्नारदेव क्षेत्र से सैकड़ों की संख्या में पहुंचे लोगों ने नारे लगाते हुए कलेक्ट्रेट के सामने जाम लगा दिया। इस दौरान पुलिस अधिकारी भी मौजूद रहे। यूनियन को देखते ही पुलिस बल ने गेट को बंद कर उन्हें बाहर रोक दिया। तब तक बाहर सड़क पर भी वाहनों का जाम लग गया। जानकारी मिलने पर एसडीएम अतुल सिंह और तहसीलदार महेश अग्रवाल पहुंचे और उन्होंने गोंडवाना स्टूडेंट यूनियन से मांगों का ज्ञापन लिया। ज्ञापन देने के बाद यूनियन स्थानीय पोला ग्राउंड में पहुंचकर आम सभा में तब्दील हो गया। खेलते समय स्कूली बच्चे किसी बड़ी दुर्घटना का शिकार न हो, इससे पहले ही नगर निगम की टीम ने विद्या निकेतन स्कूल परिसर में बने जर्जर भवन को बुधवार को जमींदोज कर दिया। गौरतलब है कि जिस जर्जर भवन को गिराया गया वह हिंदी प्रचारणी समिति का है। वर्तमान में इस भवन का कोई उपयोग नहीं है। वर्षों पुराना होने और वर्तमान में हो रही तेज बारिश से इस भवन के गिरने का खतरा बना हुआ था। सदाचार संस्कारों से सुसज्जित वात्सल्यपूर्ण व्यवहार के साथ सभी को सम्मान देते हुए विनम्रता पूर्वक जन शासन की मंगल प्रभावना के लिए अखिल भारतीय जैन युवा फेडरेशन छिंदवाड़ा के समर्पित सेवाभावी युवा प्रदेश ही नहीं देश की शान है। ये मार्मिक उद्गार पर्वाधिकार दस लक्षण महापर्व पर्युषण पर मंगल प्रवचनों के लिए दिल्ली से पधारी विदुषी ब्रह्मचारिणी बहन राजकुमारी दीदी ने विदाई के समय व्यक्त किए। पंद्रह दिवसीय प्रवास के दौरान राजकुमारी दीदी के श्रीमुख से तीस प्रवचनों को सुनने का लाभ स्वाध्यायी समाज को मिला। फेडरेशन के संरक्षक डॉक्टर के सी जैन, सुरेंद्र पंकज, ऋषभ शास्त्री, सचिन दीपक राज जैन, सुनील जैन, विवेक जैन, पीयूष जैन, सुमित राज जैन, विशाल शास्त्री, विकास जैन, परमानंद जैन, सुदीप राज जैन के साथ महिला मंडल और अन्य सदस्यों ने विदाई दी। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। इसी के साथ आप बने रहिए EMSTV के साथ। नमस्कार।